नमस्कार। अब हम लोग डिस्कस करने की कोशिश करेंगे आखिर क्यों Standard Hydrogen Electrode को एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड के रूप में बनाने की जरूरत पड़ी। इसके अलावा हम कई और सारी चीजों के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। हम किसी सेल के पोटेंशियल को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं उन सारी चीजों पर आपके साथ इस सेक्शन में डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले कुछ अपने दिमाग में साइंटिफिक लेवल पर हम क्यूरियोसिटीज डेवलप करने की कोशिश करेंगे। जैसे किसी सेल के सेल पोटेंशियल के बारे में अगर पता चल जाए तो उससे क्या अनुमान लगाया जा सकता है। इसका एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है कि बिना आप कोई सेल को बनाए आप उस सेल के बारे में भविष्यवाणी कर सकते हैं। इस बात को समझिए। मान लीजिए आपने लैबोरेटरी में बिना गए अगर आपके पास डेटा अवेलेबल हो और उस डेटा की एनालिसिस की मदद से आपको उस बनने वाले हाइपोथेटिकल सेल के बारे में अनुमान लगाना हो तो सेल पोटेंशियल इस बारे में आपकी मदद कर सकता है। कैसे मदद करेगा उन सारी चीजों को यहां पर हमें आपके साथ डिस्कस करना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं सबसे पहले वही पिछली घटनाओं से आगे बढ़ने की कोशिश करूंगा कि जब कभी भी किसी मेटल को उसके सोल्यूशन में डिप किया जाता है तो उस समय जो रिलेटिव टेंडेंसीज होती हैं उन सारी चीजों को एक बार फिर से रिकॉल करेंगे और वहीं से हमें इस बात का क्लू मिलेगा कि आखिर Standard Hydrogen Electrode की जरूरत क्यों पड़ी। चलते हैं, हम ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे इसी चीज को और उसी के बाद हम इन सारी चीजों के आंसर पा सकेंगे। देखिए, हमने आपसे बताया था कि जब कभी भी हम जिंक की रॉड को जिंक सल्फेट के सोल्यूशन में डिप करते हैं तो उस समय होता क्या है, जिंक की रॉड जिंक सल्फेट के सोल्यूशन में जाते ही वो गलना शुरू कर देती है। जिंक सल्फेट हमने यहाँ पर ऐड किया है। आप जानते हैं धीरे-धीरे करके यहाँ सरफेस पर जो इस मेटल की अपनी सरफेस है वहां से जिंक निकला। ये सारी चीजें आपकी जानकारी में है, लेकिन एक बार फिर से कहने का मकसद ये है कि आप सारी घटनाओं को फिर से रिकॉल कर सकें। ये जिंक आयन के रूप में सोल्यूशन में जाता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को प्लेट पर ही छोड़ देता है। तो ये जिंक जो यहां पर मैं आपको दर्शा रहा हूं ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को यहीं छोड़ देता है और खुद सोल्यूशन में जाने की टेंडेंसी रखता है। इस तरीके से सोल्यूशन में जो जिंक आयंस थे उनके कंसंट्रेशन बढ़ने लगेंगे। तो ओरिजिनली आपने क्या देखा था, ओरिजिनली आपने देखा था वन इज टू वन के कंडीशन में यहाँ जिंक सल्फेट ऐड किया गया था, लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे यहाँ पर ये जिंक आयंस ऐड ऑन होते जाएंगे वैसे-वैसे जिंक का कंसंट्रेशन यहाँ पर बढ़ता जाएगा। इस दौरान हम अल्टीमेटली पाएंगे क्या, हम पाएंगे यहाँ मेटल के सरफेस पर, मेटल के रॉड पर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स इकट्ठे हो जाते हैं। ये सारी चीजें हमें देखने को मिला था। इलेक्ट्रॉन्स यहाँ खूब सारे इकट्ठे हो जाते हैं, जबकि हमने देखा सोल्यूशन में कैटायन बढ़ जाते हैं। इस तरीके से हम दो चीजों के लेवल पर एक चीज कंफर्म कर पाते हैं कि यहाँ सोल्यूशन पॉजिटिवली चार्ज्ड हो गया और रॉड जो थी वो नेगेटिवली चार्ज्ड हो गई। इस काम के लिए क्या ये अपने आप फंक्शन कर सकता है, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखने की जरूरत है। अगर मैं कहूं क्या जिंक की रॉड को जिंक सल्फेट में डाल देंगे ऐसे ही क्या वो डिसॉल्व होने लगेगी? नहीं। इस काम को कराने के लिए हमें इसके पैरेलल कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन में कॉपर की रॉड को डालने की जरूरत पड़ी थी। वो सारी घटनाएं आपकी जानकारी में हैं। तो ये पहली टेंडेंसी जो भी हमने देखा जिंक का एग्जाम्पल लेकर के, जिसमें हमने इस बारे में जिक्र किया कि यहाँ एक इलेक्ट्रॉन रिच जोन और एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट जोन डेवलप हुआ, जिसके कारण मेटल के सरफेस पर नेगेटिव चार्ज और सोल्यूशन में पॉजिटिव चार्ज, इसकी वजह से यहाँ पर एक ELECTRODE POTENTIAL डेवलप होने की हम कंडीशन कह सकते हैं, जिसको हम समराइज करके अगर इसी बात को दिखाने की कोशिश करें, आगे स्लाइड में भी हम इस बारे में जिक्र करेंगे। इसको इस तरीके से बुक्स में हमारी किताब में दिया गया है। इस तरीके से जब रॉड को रिप्रेजेंट करेंगे तो रॉड पर नेगेटिव चार्ज, रॉड पर नेगेटिव और सोल्यूशन पर पॉजिटिव चार्ज को दर्शाया जा सकता है। सोल्यूशन में पॉजिटिव चार्ज होंगे और रॉड पर नेगेटिव चार्ज। यहां पर सोल्यूशन में पॉजिटिव चार्जेस को आप देख सकते हैं और रॉड पर हमने क्या दिखाया, इलेक्ट्रोड्स पर हमने नेगेटिव चार्जेस दिखाए। यहां पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है, जो सरफेस पर एक्यूमुलेटेड इलेक्ट्रॉन्स हैं और जो पॉजिटिव आयन सोल्यूशन के बीच में जो प्रेजेंट हैं उनके बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस यहां पर स्टडी किया जा सकता है, जिसे हम ELECTRODE POTENTIAL का नाम दे सकते हैं। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि यह टेंडेंसी तभी आपको देखने को मिलेगी जब इस हाफ सेल के साथ कोई दूसरा हाफ सेल जुड़ा हुआ होगा। दूसरा हाफ सेल हमारे कंडीशन में किसका था? कॉपर, कॉपर सल्फेट में डिसॉल्व किया गया था। वो सारी कंडीशंस आपको पता है, इसलिए तेजी से आगे बढ़ते हुए एक बार फिर से ड्रॉ करेंगे कॉपर वाली कंडीशन को। पिछले लेक्चर से अगर आप उसे इंटरकनेक्ट करेंगे तो समझ पाना बहुत आसान हो जाएगा। उस दौरान हम लोगों ने क्या स्टडी किया था, हम लोगों ने इसके अपोजिट टेंडेंसी स्टडी किया था। ड्रॉ करके देख लेते हैं। यहां इसके अपोजिट घटना हम लोगों ने होते हुए देखा था। वहां पर रॉड, सिंप्लीफाइड वर्जन की बात कर रहे हैं, अगर हम कहें तो रॉड पर कैसा चार्ज डेवलप हुआ था, वहां रॉड पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुए थे। ये इस बारे में हमारी जानकारी है। पूरा का पूरा सीक्वेंस कैसे वो डेवलप हुआ वो आप पिछले लेक्चर में स्टडी करने पर इसका जानकारी पा सकते हैं। यहाँ सोल्यूशन नेगेटिवली चार्ज हो गई थी, याद है आपको, कुछ इस तरीके के इवेंट्स हुए थे और यहाँ पर भी इलेक्ट्रोड और उसके सोल्यूशन के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हुआ था, याद है। तो यहाँ पर आपने कॉपर की कंडीशंस में जब कॉपर के साथ जिंक के इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया था, यानी एक हाफ सेल आपने इधर देखा और एक हाफ सेल इधर देखा, तो जब ये हाफ सेल अपना फंक्शन करती है तो उसके फंक्शन करने के लिए दूसरा हाफ सेल अवेलेबल होना चाहिए। ये दूसरा हाफ सेल कौन सा है? दूसरा हाफ सेल हमारे एग्जाम्पल में कॉपर का था, इस बारे में हम कह सकते हैं ना। लेकिन अकेले अगर कहा जाए, क्या कोई इस, इस तरीके का हाफ सेल अपने आप से काम कर सकता है? नहीं काम कर सकता है। जैसे आपने देखा होगा, कभी भी रिलेटिव टेंडेंसीज के बारे में हम कह सकते हैं। कभी भी मैं अगर आपसे कहूं आप पढ़ने में कितने अच्छे हैं, तो यह बात तभी संभव है जब आपके साथ किसी दूसरे स्टूडेंट का कंपैरिजन किया जाए। जैसे अगर मैं इसी जो हमने ड्रॉ किया है कॉपर के बारे में बात किया, कॉपर के लिए हमने कहा कि यहां कॉपर की रॉड पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप होती है, लेकिन क्या ये बात हमेशा हमेशा के लिए यही बात साबित होगी कि कॉपर की रॉड पर पॉजिटिव चार्ज ही डेवलप होगा? क्या इससे अलग नहीं हो सकता है? तो क्या कॉपर हमेशा इससे अलग टेंडेंसी नहीं दर्शा पाएगा? इस चीज को अगर हमें जानना है तो हम दूसरे तरीके की कंडीशंस के बारे में बात करेंगे। जब कॉपर की रॉड को सिल्वर की रॉड के साथ, यानी यहाँ पर कनेक्शन के लिए एक बार कॉपर सल्फेट लेंगे और सिल्वर नाइट्रेट के सोल्यूशन में सिल्वर के इलेक्ट्रोड को डिप करेंगे तो हम अलग घटना देखेंगे। अभी हमने इसको देखा जहाँ पर कॉपर के इलेक्ट्रोड पर पॉजिटिव चार्ज आया था। अगर हम इसी को सिल्वर के साथ कनेक्ट करेंगे तो क्या कंडीशंस होंगी उस चीज को देखेंगे और अल्टीमेटली यहीं से कॉन्सेप्ट हमारे सामने बन करके आता है आखिर Standard Hydrogen Electrode की जरूरत क्यों पड़ती है। एक बार फिर से देखें, यहां पर सिंप्लीफाइड वर्जन में देखते हैं, कॉपर की रॉड को डिप करते हैं कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन में। यहाँ कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन लिया गया और ये कॉपर की रॉड ली गई है। इसके बगल में अगर हमने सिल्वर की रॉड को ले लिया, सिल्वर की इलेक्ट्रोड बना करके, और इसके साथ हमने ये सिल्वर एजी, इसको हमने AgNO3 में हमने डिप किया है। इस कंडीशन की कल्पना की जा सकती है। इसमें बाहर से इसको कनेक्ट करेंगे। सारे इवेंट्स आपको पता है, इसलिए बहुत डिटेल में हम जाने की कोशिश यहां नहीं करेंगे। इनको जोड़ दिया गया। इस कंडीशन में अब होता क्या है, यहां पर जो कॉपर की रॉड होती है वो डिसॉल्व होने की टेंडेंसी रखने लगती है, यानी ये कॉपर यहाँ जिंक के जैसा जो इवेंट हमने पहले से पढ़ते आए हैं वो घटना कॉपर की रॉड पर होगी, जबकि इससे अपोजिट हम देखेंगे सिल्वर की रॉड पर डिपोजिशन की घटना जो पिछले लेवल पर कॉपर कर रहा था वो काम अब यहाँ सिल्वर के इलेक्ट्रोड के लेवल पर देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से हमारे सामने एक बात समझ में आती है कि हर बार कॉपर का एक ही फ्यूचर नहीं हो सकता है। कॉपर हर बार अपने इलेक्ट्रोड पर डिपोजिशन ही दर्शाए ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती है। अगर इसको किसी दूसरे के साथ करेंगे तो यह भी पॉसिबल है कि कॉपर डिसॉल्व होने लगे। और यहां पर आप देख रहे हैं गोल्ड, गोल्ड में, सॉरी, यहां गोल्ड लें या सिल्वर लें तो गोल्ड भी ले सकते हैं, एयू भी ले सकते हैं, लेकिन सिल्वर का हमने एग्जाम्पल लिया है। तो ये Ag प्लस आयन इस सोल्यूशन से ये निकल करके, इस चीज की कल्पना करें, ये जाते हैं प्लेट पर डिपॉजिट होने के लिए। और इस पूरी घटना में इस प्लेट पर कैसे चार्ज डेवलप हो गए, पॉजिटिव चार्ज। वो सारी चीजें जो पहले हो रही थी कॉपर और जिंक के कॉम्बिनेशन में कॉपर पर, वो चीज यहां सिल्वर के इलेक्ट्रोड पर देखने को मिल सकती हैं। ऐसे ही जैसा पहले जिंक कर रहा था वैसे ही यहां कॉपर काम कर रहा है, ये सोल्यूशन में जाएगा, कॉपर टू प्लस आयन के रूप में जाता जाएगा। इस बात से एक बात समझ में आती है कि कहीं ना कहीं एक रिलेटिव टेंडेंसी की बात है। इसका मतलब यह है कि कॉपर का एक सिंगल फ्यूचर नहीं है, ये बगल वाला तय करेगा कॉपर किस तरीके से बिहेव करेगा। आपको मैंने पहले ही बता रखा है ये रिलेटिव टेंडेंसीज होती हैं। इसके लिए मैंने आपको एग्जाम्पल लिया था एसिड का ही, या फिर यहां पर मेटल का ही अगर एग्जाम्पल लेते हैं तो एक चीज बहुत स्पष्ट से समझ ली-, स्पष्ट रूप से समझ लीजिए, पिछले लेक्चर में भी बात हुआ, यहां पर भी आपको समझना होगा, ये सारे इवेंट्स रिलेटिव टेंडेंसीज को दर्शाते हैं। क्या मेरे कहने का मतलब है, इसको देखें। रिलेटिव टेंडेंसी का मतलब होता है अगर आपने मेटल के लेवल पर देखने की कोशिश करनी है तो मेटल की कंडीशन क्या होती है, मेटल हमेशा अपने आप को कैटायन में बदलने की कोशिश करता है, तो मेटलिक कैटायन में ये बदल करके अपने इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करने की टेंडेंसी रखता है। इस बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। मेटल हमेशा मेटल कैटायन में बदलने की कोशिश करता है, अपने इलेक्ट्रॉन को छोड़ने की कोशिश करता है। लेकिन यहां पर अगर हमने दो मेटल्स ले लिए, जैसे अभी मैंने आपसे कहा था जिंक लिया, कॉपर लिया, इस कॉम्बिनेशन के दौरान आप क्या देखने को पाते हैं, यहाँ पर आपके सामने जो इवेंट्स होते हैं उसमें अब रिलेटिवली तय करना होगा कौन ज्यादा एक्टिव है। तो ऐसे मामलों में जिंक ज्यादा एक्टिव होने के नाते अपने आप को कैटायन में बदलता है, जिंक जिंक आयन में बदलेगा, अपने इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करता है और इसके द्वारा रिलीज किए गए इलेक्ट्रॉन को अब कॉपर की मजबूरी हो जाती है कि वो उसे एक्सेप्ट करे। तो इसीलिए कॉपर आयंस इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं जो यहाँ पर रिलीज किए जाएँगे जिंक की रॉड के द्वारा। आप समझ सकते हैं ना, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स रिलीज किए जाएँगे उसे एक्सेप्ट करने की जिम्मेदारी अब कॉपर की हो जाएगी। यानी यहाँ पर आप कह सकते हैं कि मेटेलिक बिहेवियर कौन दर्शा रहा है, मेटेलिक बिहेवियर जिंक दर्शा रहा है, कॉपर तो यहाँ नॉन मेटेलिक बिहेवियर दर्शा रहा है। इस रूप में आप कह सकते हैं जो ज्यादा स्ट्रांग नेचर का होगा उसका मेटेलिक बिहेवियर मेंटेन रहेगा। ये मेटेलिक जो बिहेवियर इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करने वाली थी वो जिंक ने दर्शाया, कॉपर ने क्या दर्शाया, नॉन मेटेलिक कैरेक्टरिस्टिक। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रिलेटिव टेंडेंसी की बात हमारे सामने समझ में आती है। इसी से अलग जो हमने नेक्स्ट एग्जांपल लिया था जिसमें हमने सिल्वर और कॉपर का कॉम्बिनेशन लिया, वहाँ पर क्या इवेंट्स हुए थे तो मैंने आपको बताया था वहाँ पर जब कॉपर और सिल्वर की बात होगी तो कॉपर ज्यादा मेटेलिक होता है और यही वजह है अगले कॉम्बिनेशन के बारे में जब डिस्कस किया हम लोगों ने, नेक्स्ट इवेंट के बारे में जब बात हुई तो वहाँ कॉपर कॉपर कैटायन में बदलता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करता है। उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए गोल्ड के सॉरी सिल्वर के आयंस, वहाँ पर उनके इलेक्ट्रॉन्स को सिल्वर के आयंस एक्सेप्ट करते हैं और अपने आप को न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, अपने इलेक्ट्रोड्स पर जाकर के डिपॉजिट हो जाते हैं। ये सारी चीजें हमारे सामने समझ में आती हैं। तो ये इवेंट रिलेटिव इवेंट है जिसमें यहाँ अब नॉन मेटेलिक बिहेवियर सिल्वर की इलेक्ट्रोड या सिल्वर का जो इलेक्ट्रोड होगा वहाँ डिपोजिशन की घटना आपको देखने को मिलती है। इस तरीके से हमें कैसे पता चलेगा कौन किससे ज्यादा स्ट्रांग है, इस बारे में जानने के लिए ही हमें एक स्टैंडर्ड बनाने की जरूरत होगी। इस बात को ध्यान से समझिए। यहाँ से मैंने एक कंक्लूजन बनाने की कोशिश किया, रिलेटिव टेंडेंसी है और जब कभी भी रिलेटिव टेंडेंसीज के बारे में जानना होता है तो हमें एक स्टैंडर्ड बनाना होता है। उस स्टैंडर्ड से देखना होता है दूसरा कितना एक्टिव है, दूसरा उससे कितना पीछे है, कितना ज्यादा एक्टिव है। उस चीज को देखने के लिए जब हमने कोशिश किया तो एक इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बन करके आती है। उस सीरीज का फायदा यह होता है कि बिना लैब में गए आप किसी भी सेल के बारे में भविष्यवाणी कर सकते हैं, किसी सेल के बारे में जानकारी दे सकते हैं। तो वही सारी चीजें कैसे शुरू हुई दुनिया में, इस बारे में जानने के लिए हम स्लाइड्स की ओर बढ़ेंगे। स्लाइड पर हम देखेंगे टेंडेंसीज के बारे में। मैंने आपको बताया ना कि दो तरीके की टेंडेंसीज होते हुए हम लोगों ने देखा था। एक टेंडेंसी ये कि जब कभी भी इलेक्ट्रोड्स पर इवेंट्स होते हैं तो जिंक का जब हमने एग्जाम्पल लिया था तो एक सिंपल सी बात थी, पहला घटना हम लोगों ने यही देखा था, जिंक क्या करता है, अपने कैटायंस के रूप में सोल्यूशन में जाता है और ये सोल्यूशन में जाकर के कैटायंस के रूप में बदलता जाता है, अपने इलेक्ट्रोड्स पर इलेक्ट्रॉन को छोड़ करके ऐसी घटनाएँ होते हुए हम देखते हैं। वहीं जब नीचे की ओर इसी चीज को रिप्रेजेंट करते हैं तो हमने आपको बताया सोल्यूशन में जिंक आयन का कंसंट्रेशन बढ़ता जाता है, इलेक्ट्रोड्स पर इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते जाते हैं, जिसकी वजह से एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है, जो फोर्थ पॉइंट हमारी किताब का, इलेक्ट्रॉन और मेटल, मेटल पर जो मेटल इलेक्ट्रोड पर जो इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं और जो पॉजिटिव आयंस के रूप में सोल्यूशन में गया है उसके बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस जो डेवलप होता है उसे हम क्या कहते हैं, ELECTRODE POTENTIAL का नाम देते हैं। कॉपर के केस में हमने उसी के अपोजिट बात किया था। यहीं पर अगला जो क्वेश्चन था हमारे दिमाग में, क्या कभी भी हम सिंगल सेल के ELECTRODE POTENTIAL के बारे में अनुमान लगा सकते हैं? तो जितने भी हमारे सामने इलेक्ट्रोड दिए गए हैं उनमें से कौन क्या करेगा इस इवेंट के बारे में अगर जानकारी लेनी है तो हमें उसके बगल में दूसरे के रिस्पेक्ट में बात करनी होगी। जैसे कॉपर जिंक के कंपैरिजन में जो बिहेवियर दर्शाता है उससे अपोजिट बिहेवियर जब वो सिल्वर के साथ होता है तो उस समय उससे अपोजिट बिहेवियर दर्शाता है। इस तरीके से समझ में आए सब कुछ एक रिलेटिव टेंडेंसीज की यहां बात होती है। इन सारे इवेंट्स को समझने के लिए एक छोटी सी अपने आसपास होने वाली घटना के बारे में बात करते हैं और उसी की मदद से हाइड्रोजन के इलेक्ट्रोड्स के बारे में कल्पना करेंगे। एक बात ध्यान से समझ लीजिए, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम तभी आप सही तरीके से सॉल्व कर सकते हैं जब आप कोर कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छे तरीके से, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ याद रख लें, जब उसे समझ लें एक्चुअल में कहना क्या चाहता है। जब ये बात पता चल जाती है तभी न्यूमेरिकल क्वेश्चन सही हो पाते हैं। तो इसीलिए मैं छोटे-छोटे इवेंट्स बताऊंगा, थोड़ी सी लेक्चर्स हो सकता है डिटेल में चले जाए, लेकिन अगर एक बार आपको सारी चीजें अच्छे तरीके से पता चल जाती हैं तो बहुत आसान हो जाता है हर लैंग्वेज को समझ पाना। और बुक में अगर कोई टफ क्वेश्चन होगा तो उसके बारे में भी आप अपनी इमेजिनरी थॉट्स वहां पर लगा करके आंसर निकाल पाएंगे। तो चलते हैं एक इवेंट्स के बारे में बात करते हैं जो मदद करेगा हमें इस बात को समझने में आखिर Standard Hydrogen Electrode को रेफरेंस इलेक्ट्रोड के रूप में लिया क्यों गया और जो भी इवेंट्स होते हैं वो रिडक्शन की टेंडेंसीज के आधार पर क्यों लिए जाते हैं। मेरे कहने का मतलब क्या है इस चीज को समझने के लिए एक इवेंट्स लेते हैं, हमारे आसपास दो तीन घटनाओं को ऑब्जर्व करते हैं जो बहुत आसानी से हम देख सकते हैं। चलते हैं इवेंट्स को देखते हैं। आप कल्पना करें हमारे आसपास में जैसे कई सारे छोटे-छोटे हमारे भाई बहन होते हैं, तो एक बच्चा है, एक स्टूडेंट है जो क्लास टेंथ में पढ़ रहा है। वो क्लास टेंथ में पढ़ रहा है और वो अपने आप को बहुत होशियार बनने की कोशिश करते हैं। ये मिस्टर हैं जो बहुत होशियार बनने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखें ये क्लास टेंथ में पढ़ते हैं, काफी होशियार हैं, टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं। और ये होशियार किसके ऊपर बनते हैं? अपने से छोटों के पास। जैसे कोई स्टूडेंट है बेचारा छोटा सा है, वो क्लास एट्थ में पढ़ रहे हैं या फिर क्लास सिक्स्थ में पढ़ रहे हैं, उनके सामने ये बहुत होशियारी दिखाने की कोशिश करते हैं, उन्हें बताते हैं कितना ज्यादा उन्हें नॉलेज है, इस तरीके की बात हम कह सकते हैं। लेकिन इन मिस्टर के सामने अगर कोई क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट आ जाएं, क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट आ जाए जो इनसे ज्यादा होशियार होते हैं, जो इनसे ज्यादा नॉलेज रखते हैं, तो उस समय क्या हो जाते हैं, इनकी नॉलेज कम हो जाती है। ये मानने लगते हैं उन जो उनके सीनियर होते हैं उनकी बात मानना इनकी मजबूरी हो जाती है। तो जब इनके सामने क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट, अ, देखने को मिल जाएंगे तो उस समय ये अपनी उतनी होशियारी दर्शा नहीं पाएंगे। तो ये ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं, तो उनके कंपैरिजन में जब इनकी तुलना कर रहे हैं इन टेंथ क्लास में पढ़ने वाले स्टूडेंट की, तो आप समझ रहे हैं कि ये स्टूडेंट ना तो आप इन्हें बेवकूफ कह सकते हैं ना तो आप इंटेलिजेंट कह सकते हैं। इनके बगल में कौन है उसके आधार पर आप कह पाएंगे कि इनके नॉलेज का लेवल क्या है। सेम यही बात होती है कॉपर के साथ। कॉपर अगर अपने से वीकर नेचर वाले मेटल्स के साथ जोड़ा जाएगा तो अपने आप को ज्यादा होशियार समझता है। ये टेंथ में पढ़ने वाला बच्चा कौन है? ये कॉपर है, मिस्टर कॉपर, इन्हीं को आप समझ लें। और इनके बगल में जो एट्थ क्लास में पढ़ने वाले जो होते थे उनके लेवल पर आप, या सिक्स्थ लेवल पर आप कह सकते हैं, तो यहाँ सिल्वर और गोल्ड के लेवल पर अगर बात करेंगे तो इनके सामने ये बड़े स्मार्ट बनने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर ये लिथियम हो, सोडियम हो, पोटेशियम हो, उनके लेवल पर अगर बात करेंगे तो यहाँ जो इवेंट्स आप बगल में देखने की कोशिश कर रहे हैं जिनके बारे में इधर दर्शाया गया है, ये आप समझें ये सोडियम हो सकता है, जिंक हो सकता है, पोटेशियम हो सकते हैं, उनके सामने इनकी नॉलेज या इनका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है मेटल के रूप में अपनी हेकड़ी दर्शाने की जो कंडीशंस होती हैं वो कम पड़ जाती, इस तरीके की बात आती है। तो अब हमें समझ में आया कि कोई ना तो होशियार है ना तो कोई बेवकूफ है, ये रिलेटिव टेंडेंसीज है। इसी आधार पर अगर हम एक क्लास में ही चलते हैं, बात करते हैं, या इस पूरे, अ, सारे अलग-अलग लोग लेवल पर अगर हम बात कर रहे हैं तो एक स्टैंडर्ड सेट करना होगा। मान लीजिए हम इसी के जब इवेंट्स को देख रहे हैं तो इसी समय हमें समझ में आ गया कि कुछ ना कुछ हमें ऐसा करना होगा जिसके आगे हम एक स्टैंडर्ड सेट करें। तो इसी आधार पर पूरी की पूरी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज दी जाती है और उसमें हाइड्रोजन को रेफरेंस इलेक्ट्रोड के रूप में देखा जाता है। अब यहाँ पर मान लीजिए इस, इसी समय जब हम ये सारी घटनाएँ होते हुए देख रहे थे तो हमें समझ में आया कि कॉपर के इवेंट्स को देखते हुए तो हमने यहाँ एक रेफरेंस बनाने की कोशिश किया। हमने एक इलेवेंथ के स्टूडेंट को पकड़ा और हमने कहा टेंथ को भी छोड़ देते हैं और यहाँ पर एक क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट को पकड़ते हैं और उनको मान लीजिए अभी तक तो हम जेंट्स बना रहे थे तो चलिए हम इनको लेडीज़ ले लेते हैं। और इनको हमने क्या किया, ये एक क्लास इलेवेंथ में पढ़ने वाली स्टूडेंट हैं जिनको हमने हाइड्रोजन के रूप में एक स्टैंडर्ड माना और कहा कि इन्हीं की तुलना में अब हम देखने की कोशिश करेंगे बाकी सभी लोग कितने इंटेलिजेंट हैं। अब यहाँ पर इंटेलिजेंट कोई है इस बात को जानने के लिए हमारे पास कई सारे तरीके होते हैं। जैसे आप किसी कॉलोनी में जा रहे हैं और वहां पर पढ़ने वाले बच्चों की मेंटल कंडीशन के बारे में जानना चाहते हैं कि उस कॉलोनी में पढ़ने वाले बच्चे ज्यादा हैं या फिर मूवी देखने वाले बच्चे ज्यादा हैं या पबजी खेलने वाले बच्चे ज्यादा हैं। इस बारे में अगर बात करनी हो तो आप उन बच्चों से बात करिए कि यार मेरा तो पबजी खेलने का बहुत मन करता है, तो क्या होगा, उस कॉलोनी में जो सबसे अच्छा पढ़ने वाला बच्चा होगा वो कहेगा यार तुम मुझसे बात मत करो। मेरी बात समझ रहे हैं? अगर इस तरीके की इवेंट्स हैं कि आप किसी कॉलोनी में बात कर रहे हैं किसी बच्चों से और वहां जानने की कोशिश कर रहे हैं कि उस कॉलोनी के बच्चों के पढ़ने का लेवल कैसा है, तो आप उनसे एक तो काम ऐसा कर सकते हैं कि वहां जाएं, आप पढ़ाई की बात करें, आप उससे बात करें क्या इसमें कितने लोगों ने सॉलिड स्टेट के बारे में पढ़ लिया, कितने लोगों ने एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ लिया, कितने लोगों ने ELECTROCHEMISTRY के बारे में पढ़ लिया, ऐसी आप बात कर सकते हैं। ये एक तरीका हुआ। दूसरा तरीका ये हुआ कि आप वहां पढ़ाई की बात ना करें, वहां पर आप खेलने कूदने की बात करें। आप उनसे पूछें यार तुम लो, तुम, तुम लोगों में से कितने लोगों ने मूवीज देख लिया, तुम लोगों में से कितने लोग पूरी पूरी रात पबजी गेम खेलते हो। तो उस दौरान पता चलेगा जो पढ़ने वाला बच्चा होगा वो कहेगा यार मैं बिल्कुल इन सब कामों में इन्वॉल्व नहीं होता हूं, और जो बच्चा पढ़ाई में इंटरेस्ट कम लेगा वो कहेगा यार मैं तो बहुत अच्छे से खेलता हूं, मैं सारे मूवीज देखता हूं, मैं पूरा टाइम पढ़ाई से दूर रहता हूं। इस तरीके की बात वो बच्चे करेंगे जो पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं। तो यहां पर इसी तरीके से हम जब इस पूरे के पूरे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को बनाना चाहते हैं तो उस समय हमारे पास दो तरीके के कंडीशंस होती हैं किसी मेटल के मेटेलिक बिहेवियर के बारे में जानने की। मेरे बात को कहने का मतलब क्या है, उस कॉलोनी के इवेंट्स और STANDARD ELECTRODE POTENTIAL जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बनाने की जो कोशिश की गई वो किस आधार पर की गई, दोनों के बीच में सिमिलरिटी बनाएंगे। यहाँ पर इमेज को फिर से ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। देखिए मैंने आपसे क्या कहा, मैंने कहा कि आप जाते हैं किसी कॉलोनी में, मान लीजिए इसी कॉलोनी में आप गए और आप वहाँ के बच्चों से बात करना चाहते हैं। वहाँ पर उन बच्चों से बात करने के दौरान आपके सामने कई सारी कंडीशंस हैं। आप चाहें तो इन बच्चों से जब आप बात करने जा रहे हैं, मान लीजिए हमने कहा कि चलो पबजी के बारे में पूछते हैं और आप हैं मिस्टर एक्स और इन बच्चों से गए हैं बात करने के लिए। वहाँ पर उन बच्चों से बात करने के दौरान आप जानना चाहते हैं भाई पबजी इसमें कौन-कौन खेलना चाहता है। तो जो बच्चे पढ़ाई में कम इंटरेस्ट लेंगे, जिनका पढ़ाई में कम इंटरेस्ट होगा, वो, वो अपना हाथ उठाएंगे और वो कहेंगे मुझे तो बहुत मज़ा आता है। तो ये कहेंगे, मान लीजिए ये मिस्टर हैं, इन्होंने कहा कि मुझे तो खूब मन करता है पबजी खेलने का, ये उसमें खूब सारा इंटरेस्ट दर्शा रहे हैं। ये कह रहे हैं मुझे इंटरेस्ट बिल्कुल नहीं है या कम इंटरेस्ट है। वहीं पर ये कहेंगे, ये जो, अ, मिस्टर हैं ये कहेंगे मुझे और कम इंटरेस्ट है। तो पबजी का इवेंट आपने लिया और सारे बच्चों से बात करना शुरू कर दिया कॉलोनी के, इन्होंने और कम इंटरेस्ट दर्शाया। मेरे कहने का मतलब क्या है, पूरी की पूरी ELECTROCHEMISTRY इसी बात से समझ में आ जाएगी। यहाँ पर सारे इवेंट्स को समझने में ये पूरी की पूरी घटनाएं काफी मददगार हो सकती हैं। यहाँ पर देखें, ये मिस्टर हैं, ये कहेंगे मेरा कोई खास मन नहीं है, मैं पबजी गेम्स के बारे में कुछ जानता ही नहीं हूँ। तो इसमें कुछ लोगों ने कहा कि भाई मुझे तो बड़ा इंटरेस्ट है, कुछ लोगों ने कहा कि मेरा बिल्कुल जानकारी ही नहीं है पबजी गेम क्या होता है। ये आप समझ सकते हैं, ये बड़ी ही, अ, क्यूट सी हैं। तो ये है आपकी कॉलोनी की कोई लेडी, कोई लड़की हैं जो स्टूडेंट हैं, तो वो कह रही हैं कि मुझे तो कुछ पता ही नहीं है कि ये पबजी गेम होता क्या है। वहीं कुछ दूसरे बच्चों से जब आपने बात किया जो कॉलोनी के पढ़ने के बड़े स्मार्ट लोग थे, जो पढ़ने में मज़ा उनको आता है, ज़्यादा अच्छा लगता है उन्हें, अपने कैरियर को और आगे स्टैब्लिश करना होता है, तो वो अब कहते हैं कि मुझे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि हमें अपने कैरियर को बनाना है। तो ये निगेटिव टेंडेंसी दर्शाना शुरू कर देते हैं। तो मैंने क्या कहा, यहाँ जो ब्लू कलर से जिन बच्चों को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं उनकी निगेटिव टेंडेंसी है। आप मेरे कहने का मतलब समझ पा रहे हैं? इस चीज को ऐसे समझें। यहां पर मैंने पबजी का एग्जाम्पल लेकर के मैंने कहा कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कॉलोनी में कह रहे हैं कि मुझे बहुत मजा आता है, कुछ कह रहे हैं थोड़ा कम मजा आता है, कुछ कह रहे हैं ठीक ठीक है, कुछ कहते हैं मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, कुछ कह रहे हैं यार मैं इससे दूर रहता हूं। ये एक तरीका हुआ। वहीं एक तरीका और भी हो सकता है उस कॉलोनी में पढ़ने वाले बच्चों के मेंटल लेवल के बारे में या उनके इंटरेस्ट के बारे में या वो फ्यूचर में करना क्या चाहते हैं उस बारे में अगर जानना है तो हम दूसरे तरीके से भी बात कर सकते हैं। एक दूसरे मिस्टर हैं, वो उसी कॉलोनी में जा रहे हैं सर्वे करने के लिए और दूसरे तरीके से उन्हीं बच्चों से बात करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या है मेरे कहने का मतलब, अभी सारी चीज़ों को डिकोड करूंगा, आप टेंशन ना लें। यहाँ पर ये मिस्टर हैं, ये चलिए ये, ये दूसरी हैं लेडीज़, जो गर्ल्स होती हैं वो पढ़ने में बहुत अच्छी होती हैं, उनका इंटरेस्ट होता है, तो चलिए हमने इनको ले लिया। ये हैं कोई, अ, लेडी हैं, कोई गर्ल हैं, वो वहाँ पर जा रही हैं, वो कह रही हैं इस स्टडीज़ को लेकर के मैं वहाँ पर सर्वे करूँगी। तो जब ये स्टडी को लेकर के सर्वे करने के लिए वहाँ पहुँचती हैं और उन लोगों से बात करती हैं कि स्टडी में किसका कितना इंटरेस्ट है, तो ये जो बच्चे थे जो ब्लू कलर वाले हैं, ये कहते हैं मुझे बहुत मज़ा आता है पढ़ाई करने में, मैं पढ़ने में जितना कहोगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा मैं स्टडी कर सकता हूँ। ये इन बच्चों ने कहा कि मुझे पढ़ने में बहुत मज़ा आता है। जितना ही वो निगेटिव थे पबजी खेलने के लिए, उतना ही पॉजिटिव है ये स्टडी करने के लिए। बात समझ में आया? इन्होंने इस तरीके का रिस्पॉन्स दिया। पूरी की पूरी ELECTROCHEMISTRY को इसी पबजी और स्टडी करने की टेंडेंसी के स्टैंडर्ड के आधार पर हम पूरी पूरी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में अनुमान लगा सकते हैं। अभी आप इन सारी चीजों को देखते जाइए, सारे के सारे ये हिस्ट्री या केमिस्ट्री जो पूरा का पूरा है वो हमारे आपकी लाइफ से जुड़ा हुआ है। जब मैं केमिस्ट्री में केमिकल बॉन्डिंग को देता हूं, एटॉमिक स्ट्रक्चर को देखता हूं, पीरियोडिसिटी इन केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करता हूं, तो वहां पर मैं देखता हूं जैसे हम और आप बात करते हैं वैसे केमिस्ट्री में मॉलिक्यूल्स बात करते हैं। सेम इवेंट यहां पर भी देखिए, हमारे कॉलोनी की घटना और किस तरीके से हो रही है उसको हम पूरी पूरी ELECTROCHEMISTRY में कोरिलेट कर पाएंगे। तो मैंने क्या कहा, ये जो, अ, गर्ल हैं, जैसे मान लीजिए मैंने इनका नाम ले लिया, कोई भी नाम हमने इनका रख लिया, मान लीजिए हमने इनका नाम रख लिया, अ, कोई भी श्वेता हैं ये, तो ये श्वेता जाती हैं उसी कॉलोनी में स्टडी को लेकर के पूछताछ करती हैं। तो जो बच्चे पढ़ने में बहुत स्टैंडर्ड, अ, मीन्स जिनका पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट है, उन लोगों ने कहा कि मुझे तो बहुत मजा आता है, हम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं। इसी तरीके से ये इलेवेंथ की अपने ही जैसी जो गर्ल हैं, मान लीजिए ये जो ग्रीन कलर से दर्शाई गई हैं, उनसे जब बात करती हैं तो ये कहती हैं मुझे कोई बहुत ज़्यादा कैरियर के बारे में पता नहीं है, मैं कुछ ज़्यादा पता नहीं है, मुझे तो पापा कह रहे हैं शादी हो जाएगी कुछ दिनों बाद, तो मुझे ना पबजी खेलने में मज़ा आता है ना स्टडी करने में मज़ा आता है, मैं तो गर्ल हूँ, गर्ल का नेचर कुछ या फ्यूचर सोसाइटी तय करती, मुझे कुछ भी नहीं पता है। तो ये ना तो पबजी खेलने में अपने बारे में बहुत अच्छे से आइडिया दिया इन्होंने। आप देखिए ये जो, ये जो गर्ल का मैंने आपको दिखाया था इमेज, इनका ना तो पबजी खेलने में इंटरेस्ट था और ना ही यहाँ पर स्टडी को लेकर के ही बहुत ज्यादा क्लियर है। ये जीरो, मतलब इनका कुछ भी ना प्लस में है ना माइनस में है। वहीं जो मोहल्ले के वो बच्चे जो पढ़ाई से दूर रहते हैं, उन लोगों ने पबजी में तो बड़ा अच्छा इंटरेस्ट दर्शाया था, लेकिन इनसे जब बात किया गया स्टडी को लेकर के, तो अब ये निगेटिव टेंडेंसी यहां पर दर्शाना शुरू कर देंगे। जब इन सभी से बात हुआ कि आप लोग पढ़ाई करना चाहते हैं, तो जो मोहल्ले में सबसे ज्यादा बदमाश बच्चा था उसने सबसे ज्यादा निगेटिव रिस्पॉन्स दर्शाया। तो टेंथ वाले ने कहा थोड़ा थोड़ा मुझे पढ़ाई करना बुरा लगता है। जो एट्थ वाला था जो कम पढ़ता है उसने कहा कि मुझे ज्यादा बुरा लगता है, मैं तो बिल्कुल पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं ले पाता हूँ। और जो यहाँ जिसको मैंने कहा कि पबजी में जिसने सबसे अच्छा रिस्पॉन्स दर्शाया था वो कहता है भाई मुझे तो पढ़ाई देख करके ही बुखार आ जाता है। तो यहाँ पर जो सबसे बेकार बच्चा था जिसका पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं था उसने कहा कि पबजी के लिए तो मुझे खूब मजा आता है, पूरी पूरी टाइम मैं उसको खेल सकता हूं, लेकिन अगर आप पढ़ाई कहोगे तो मुझे बुखार आ जाता है। तो इस तरीके से आप समझ जाते हैं। चाहे तो आप उस कॉलोनी में जाकर के पबजी के खेलने के बारे में बात करके उन बच्चों के बारे में जान सकते हैं, वो पढ़ाई करने वाले हैं या खेलने में ज्यादा इंटरेस्ट लेने वाले हैं। ऐसे ही आप चाहें तो सीधे पढ़ाई को लेकर के बात कर सकते हैं। अब इस चीज को डिकोड करते हैं, क्या करेंगे? पबजी का मतलब हमारा क्या था? पबजी से हमारा मतलब था यहां पर जानने के लिए पबजी का जो हमने एग्जाम्पल लिया था ये हमें मदद करता है रिडक्शन की टेंडेंसी के आधार पर। तो इसीलिए जब हम किसी मेटल के बारे में बात करते हैं तो उस समय रिडक्शन पोटेंशियल के आधार पर उसके मेटेलिक टेंडेंसी के बारे में बात कर सकते हैं। रिडक्शन पोटेंशियल उसका कितना है, यानी टेंडेंसी टू गेट रिड्यूस्ड, उस बारे में भी आप बात करके उसके मेटेलिक बिहेवियर के बारे में अनुमान लगा सकते हैं। रिडक्शन पोटेंशियल का मतलब क्या, वो खुद कितना टेंडेंसी रखते हैं रिड्यूस होने की। तो ये जो है इवेंट, अगर आप रिडक्शन के बारे में सोच करके उनसे बात कर रहे हैं तो आपको पता है वो मेटल जो सबसे अच्छा मेटल होगा वो रिड्यूस बिल्कुल नहीं होना चाहेगा। आप देखें सबसे शुरुआती दौर में हमने क्या कहा, पबजी की बात किया, पबजी के लिए हमने कहा जो सबसे इंटेलिजेंट बच्चा था उसने सबसे नेगेटिव टेंडेंसी दर्शाया था। वही बात अगर मैं कहूं पबजी के जैसा रिडक्शन की टेंडेंसी, तो मैंने आपको बता रखा है मेटल क्या है, मेटल हमेशा ऑक्सीडाइज होना चाहते हैं, ऑक्सीडाइज होना चाहते हैं, अपने आप को रिड्यूस नहीं करना चाहते हैं। इसीलिए जब आप अच्छे इंटेलिजेंट बच्चे से बात किया तो उसने पबजी के लिए नेगेटिव टेंडेंसी दर्शाया। ऐसे ही अच्छे मेटल से जब आप जाएंगे बात करने के लिए तो वो रिडक्शन के लिए नेगेटिव टेंडेंसी दर्शाएगा। इसीलिए आप देखते हैं हाइड्रोजन से ज्यादा जो एक्टिव मेटल्स होते हैं, आप एनसीईआरटी में देखते हैं ना, एनसीईआरटी में जब आप देखेंगे तो एनसीईआरटी के एग्जैक्ट जो बनाएगी टेबल है उसमें नीचे रखे गए जो मेटल्स हैं, जो एक्टिव मेटल्स हैं, उनका रिडक्शन के लिए उनका रिडक्शन पोटेंशियल कितना होता है, नेगेटिव में होता है। वहीं हाइड्रोजन के कंपैरिजन में जो कम मेटल होते हैं, हाइड्रोजन के कंपैरिजन में जो लेस मेटेलिक टेंडेंसी दर्शाते हैं वो रिडक्शन के मामलों में पॉजिटिव टेंडेंसी दर्शाते हैं। मतलब ये कि यहां पर देखिए ना, उस चीज को पबजी वाले इवेंट्स को लेकर के आप देखें, हमने क्या देखा, इलेवेंथ वाली बच्ची से जब बात किया, इलेवेंथ वाले स्टूडेंट से जब हमने बात किया तो उस समय क्या देखा, इलेवेंथ वाले बच्चे को हमने स्टैंडर्ड मान लिया और उसकी मदद से हम लोगों ने उनसे छोटे क्लास के बच्चों की जब बात किया, उनके नॉलेज को समझने की कोशिश किया, तो स्लाइड पर सॉरी ड्रॉ करके देखने की जब कोशिश की है तो टेंथ वाला देखिए पबजी थोड़ा खेलना चाहता था, टेंथ वाले के लिए देखिए ना, ये पबजी थोड़ा खेलना चाहता था, एट्थ वाला ज्यादा खेलना चाह रहा था, सिक्स्थ वाला खूब खेलना चाह रहा था। यानी आप हाइड्रोजन को इलेवेंथ वाले स्टैंडर्ड वाले बच्चे को जब आपने जीरो मार्क्स दिया तो उसके कंपैरिजन में ये सब खूब खेलना चाहते, पढ़ाई नहीं करना चाहते। वही बात है यहां पर हाइड्रोजन अगर जीरो है तो उससे कम मेटेलिक कैरेक्टरिस्टिक शो करने वाले रिडक्शन के लिए पॉजिटिव टेंडेंसी दर्शाएंगे, जो आइडियली होनी नहीं चाहिए थी वो टेंडेंसी दर्शाएंगे। मेरी बात समझ रहे ना, आइडियली क्या होना चाहिए, कोई भी बच्चा पबजी खेलने के लिए पॉजिटिव मार्क्स ना पाए, लेकिन जो हाइड्रोजन के कंपैरिजन में या उस इलेवेंथ क्लास वाली बच्ची के कंपैरिजन में जो कम पढ़ने वाले बच्चे थे वो पॉजिटिव टेंडेंसी पबजी के लिए दर्शा रहे थे। ऐसे ही यहां वो मेटल्स जो कमजोर मेटल्स हैं वो हाइड्रोजन के कंपैरिजन में रिड्यूस हो जाते हैं, वो रिडक्शन के लिए पॉजिटिव टेंडेंसी दर्शाते हैं। इस बात को अपने दिमाग में रट लीजिए। यही बात हमने यहाँ पर आपको ड्रॉ करके समझाने की कोशिश की है, टेंडेंसी टू गेट रिड्यूस। और यही बात है कि इसी लेवल पर समझाने के लिए आईयूपीएसी ने हमारे कंट्री में जो फॉलो की जाने वाली स्टैंडर्ड हैं वो आईयूपीएसी के रिडक्शन पोटेंशियल की बेसिस पर जानने के लिए जब कोशिश की जाती है तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज इसी बेसिस पर बनाई जाती है। जबकि यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिकन कंट्रीज में थोड़ी सी अलग बात होती है। दुनिया के कुछ ऐसे कंट्रीज हैं जहां पर सीधे हम स्टडी की बात करते हैं। जैसे स्टडी मतलब ये सीधी बात, नो बकवास, मतलब ये मेटल है तो मेटल से सीधे तौर पर बात करिए क्या आप ऑक्सीडाइज होना चाहते हैं। तो अमेरिकन सिस्टम में क्या होता है, वहां पर हम ऑक्सीडेशन की टेंडेंसी के आधार पर बात करते हैं। तो वहां जो स्टैंडर्ड बनाए गए हैं वहां की कंडीशंस में टेंडेंसी टू गेट ऑक्सीडाइज्ड वाली बात कही जाती है। तो जो दूसरी स्टूडेंट थी जो श्वेता आई, तो उन्होंने स्टडी को लेकर के फोकस किया था ना, स्टडी को लेकर के श्वेता ने अगर बात किया तो वैसे ही यहाँ पर हम अमेरिकन कंडीशंस में एक तरीके से अगर उसी कॉलोनी की बात जैसे कर रहे थे वैसे ही अगर उसी तरीके से मेटल्स की बात करें तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की मदद से भी हम कौन बेहतर मेटल है उसके बारे में अनुमान लगा सकते हैं। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की मदद से कैसे पता लगा सकते हैं आप जानते हैं। यहां पर हम tendency to get self oxidation means tendency to get oxidised, उस आधार पर हम यहां इस बात की जानकारी ले सकते हैं। तो ये कैसे होगा देखते हैं। यहां श्वेता जाती हैं, सीधे स्टडी की बात करती हैं और आपको पता है जो पबजी जितना कम खेलना चाहता था वो स्टडी उतना ही ज्यादा करना चाहता है। यहां देखिए ना, ब्लू कलर वाले ने क्या किया, ब्लू कलर जो ट्वेल्थ क्लास का जो सबसे इंटेलिजेंट बच्चा है उसने क्या किया, निगेटिव टेंडेंसी दर्शाया था। वैसे ही आप कहें ये मेटल है जो सबसे अच्छा मेटल है, रिडक्शन के लिए निगेटिव टेंडेंसी दर्शाया था, ऑक्सीडेशन के लिए उतना ही पॉजिटिव टेंडेंसी दर्शा रहा है। इस चीज को आप चाहें तो यहां पर देख सकते हैं, दो पॉजिटिव स्टडी के लिए है तो उतना ही निगेटिव टेंडेंसी है पबजी खेलने के लिए इस ट्वेल्थ वाले बच्चे की। कहने का मतलब ये है कि अगर आप चाहें तो मेटल के मेटेलिक कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल के बारे में बात कर सकते हैं, और चाहें तो आप रिडक्शन पोटेंशियल के आधार पर बात कर सकते हैं। रिडक्शन पोटेंशियल पबजी खेलने जैसी बात है, तो जो सबसे अच्छा होगा मेटल वो उतना ही निगेटिव रिस्पॉन्स दिखाएगा रिडक्शन पोटेंशियल के लिए। अपोजिट बात कहें तो जो सबसे अच्छा मेटल होगा वो उतना ही अच्छे तरीके से ऑक्सीडाइज होना चाहेगा, कैटायन में बदलना चाहेगा। और इस पूरे घटनाक्रम में हम स्टैंडर्ड देखते हैं, जैसे हमने कहा इलेवेंथ की जो स्टूडेंट हैं इनको हमने एक स्टैंडर्ड बना लिया और इन्हीं के रिस्पेक्ट में दूसरे के बारे में हमने तुलना करने की कोशिश की। वही बात यहां पर हो सकती है, हाइड्रोजन के को एक रेफरेंस मानते हुए हम दूसरे लोगों के बीच में कंपैरिजन करने की कोशिश करेंगे और उस आधार पर बात करेंगे दूसरा करना क्या चाहता है और दूसरा किस लेवल पर इन्वॉल्व हो रहा है, उस चीज के जब हम फोकस करने की कोशिश करते हैं तो पता चलता है हाइड्रोजन को हम जीरो वैल्यू देते हैं, उससे अच्छा अगर मेटेलिक होगा तो रिडक्शन को ही स्टैंडर्ड मानते हुए चूंकि हमने देखने की कोशिश की है तो रिडक्शन पोटेंशियल उसका उतना ही नेगेटिव होता जाएगा। जितना ही अच्छा हाइड्रोजन के कंपैरिजन में जो मेटल होगा उतनी ही नेगेटिव वैल्यू पाएगा।
हाइड्रोजन के कंपैरिजन में जो जितना ही बेकार मेटल होगा वो रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म्स में उतना ही पॉजिटिव वैल्यू पाएगा। ये पूरा का पूरा कोर कॉन्सेप्ट है और इसमें आपको इतने देर तक बात करने का मकसद ये नहीं था कि आपको पका दिया जाए। इसका मकसद बस ये था कि अगर एक हमारे पास टेबल के फॉर्म में सब कुछ अवेलेबल हो जाए तो लैब में जाने की जरूरत ही नहीं है। आप बिना लैब में गए ही दो लोगों के बीच में अनुमान लगा सकते हैं। इसमें दो मेटल्स का अगर आपने इलेक्ट्रोड बनाने की कोशिश किया, दो हाफ सेल बना करके जोड़ दिया, तो आप अनुमान पहले से ही लगा सकते हैं इसमें कौन कैटायन, कौन ऑक्सीडाइज होगा, कौन रिड्यूस होने की टेंडेंसी रखे, कौन सी रॉड डिसॉल्व होगी, कौन सी रॉड डिपोजिशन की घटना शो करेगी। इस तरीके की बातों के बारे में हम अनुमान लगा सकते हैं। देखते हैं स्लाइड पर, स्लाइड पर चलेंगे और यहाँ पर उन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। तो मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि कभी भी हम सिंगल इलेक्ट्रोड के बारे में अनुमान नहीं लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि इवेंट हमेशा रिलेटिव होता है और रिलेटिव इवेंट्स में हमें एक स्टैंडर्ड सेट करना पड़ता है। वो स्टैंडर्ड हम क्या सेट किए हुए हैं अपने इस ELECTROCHEMISTRY में? हाइड्रोजन को एक स्टैंडर्ड के रूप में सेट किए हुए हैं। चलते हैं स्लाइड की ओर और यहां पर उन कन्वेंशन के बारे में बात करेंगे जो ELECTRODE POTENTIAL को कैलकुलेट करने के दौरान हमने बनाए हैं। तो यहां पर किसी भी इलेक्ट्रोड के ELECTRODE POTENTIAL की वैल्यू के बारे में अगर अनुमान लगाना है तो हमने हाइड्रोजन को एक रेफरेंस माना है और यह जानने की कोशिश करते हैं हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में वो कितना रिडक्शन करने की टेंडेंसी रखता है। तो इसीलिए यहां पर देखिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को यह मानते हो कि हाइड्रोजन ही ऑक्सीडाइज होगा और दूसरा वाला रिड्यूस होगा। जिंक के लिए देखिए, जिंक के लिए हमने क्या बात किया, जिंक वहां रिड्यूस हो रहा है। क्या यह टेंडेंसी दर्शाने की कोशिश करेगा जिंक? नहीं। इसलिए जब आप फोर्स करेंगे इस मामले में, जैसे हमने एक सेट बना लिया कि अगर हाइड्रोजन को कल्पना करें कि हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज होगा तो उसके कंपैरिजन में जिंक रिड्यूस होने की कितनी टेंडेंसी रखेगा, तो आप जानते हैं जिंक ज्यादा एक्टिव है तो वो नेगेटिव टेंडेंसी रखेगा। स्लाइड पर आप फोकस करें, हमने यहां पर जो दर्शाने की कोशिश की है ना, इसमें देखें ये जिंक के लिए वो बात कही गई जो जिंक करेगा ही नहीं। तो इसका मतलब यह है कि जिंक हाइड्रोजन के कंपैरिजन में हमने ये मान लिया, पहले से सेट कर लिया कि हमें दूसरे के रिडक्शन की टेंडेंसी देखनी है। हाइड्रोजन को हमेशा हम ये मानेंगे कि वो अगर ऑक्सीडाइज हो, उसको ऑक्सीडेशन करना हो तो बगल वाले की टेंडेंसी कैसी होगी, रिड्यूस होने की कितनी टेंडेंसी होगी। जिंक रिड्यूस नहीं होना चाहेगा क्योंकि ये अच्छा मेटल है, ये इस काम के लिए नेगेटिव टेंडेंसी दर्शाएगा। जबकि इसी के अपोजिट अगर मैं कहूं कि हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज अगर होना चाहे और उसके बगल में कॉपर को रिड्यूस होना हो या सिल्वर को रिड्यूस होना हो या गोल्ड को रिड्यूस होना हो तो वो पॉजिटिव टेंडेंसी इस काम के लिए दर्शाएंगे। और इसी तरीके से हम अनुमान लगाते हैं पूरा का पूरा, हम एक स्टैंडर्ड सेट करते हैं। तो उसमें हमने किया क्या, हमने अपनी ओर से माना कि अगर हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज कराई जाए, इस बात को समझ लें, जब तक आप इस लैंग्वेज को नहीं समझेंगे कितनी बार भी पढ़ जाइए कोई मतलब नहीं है। हाइड्रोजन अगर ऑक्सीडाइज कराने की कोशिश की जाएगी तो जिंक कितना रिड्यूस होने की टेंडेंसी रख रहा है, यानी हमने जो शुरुआती गैल्वेनी सेल बनाया था उसमें जो ऑक्सीडेशन करता है मैंने बता रखा है उसको हम एनोड के रूप में ट्रीट करते हैं, यानी हमने इसको लेफ्ट साइड में रख लिया अपनी ओर से, मानते हुए कि अगर हम हाइड्रोजन को यही कराना चाहें तो जिंक क्या करना चाहे, क्या वो रिड्यूस होने के लिए कितना पॉजिटिव टेंडेंसी रखेगा, तो वो निगेटिव टेंडेंसी रखता है। इस बारे में हमें अनुमान लग जाता है। स्लाइड की ओर बढ़ेंगे और अगर ऐसा हाइपोथेटिकल कंडीशन लेंगे तो एनोड के रूप में हाइड्रोजन को ले रहे हैं तो जिंक अगर कैथोड के रूप में ट्रीट कराया जाए, यानी जिंक की टेंडेंसी के बारे में हम जानना चाहते हैं, जिसके ELECTRODE POTENTIAL को रिडक्शन के टर्म्स में हम जानना चाहते हैं कि जैसा हमने कहा कि पबजी के टर्म्स में हम जानना चाहते हैं कि वो कितना खेलना चाहता है, तो जिंक चूंकि अच्छा मेटल है हाइड्रोजन के कंपैरिजन में, उसका ELECTRODE POTENTIAL इस तरीके के इवेंट्स के लिए जिसमें उसे मजबूरी में रिड्यूस होना पड़े तो वो निगेटिव टेंडेंसी दर्शाएगा। ऐसे ही वो बच्चे की बात जो क्लास ट्वेल्थ का जो इंटेलिजेंट बच्चा है, आप यहां पर देखें ड्रॉ जो हमने किया था उससे रिलेट करें तो इस तरीके से हमने जो ड्रॉ किया है स्लाइड पर जो रखा है उस आधार पर आप कह सकते हैं कौन अच्छा मेटल होगा। जिंक अच्छा मेटल हाइड्रोजन के कंपैरिजन में, क्योंकि इस मामले में रिडक्शन के लिए उसकी निगेटिव वैल्यू आती है। तो इस कन्वेंशन के अनुसार हम रिडक्शन टेंडेंसी जिंक इलेक्ट्रोड की जानने की कोशिश करते हैं in comparison to hydrogen electrode, और इसी आधार पर हम इस बारे में बात करते हैं। यहां पर मैंने आपसे कहा कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में हाइड्रोजन को जीरो वैल्यू देने के बाद कुछ को नेगेटिव वैल्यू मिलती है और कुछ को पॉजिटिव वैल्यू मिलती है रिडक्शन के टर्म्स में। उसका रिडक्शन पोटेंशियल हाइड्रोजन के टर्म्स में, हाइड्रोजन को जब एनोड बना दिया, दूसरे को कैथोड बनाया गया, कैथोड का मतलब उसे मजबूर किया गया कि वो सेल रिड्यूस होगा, तो उसमें अगर जिंक की बात होगी तो वो निगेटिव टेंडेंसी दर्शाएगा, सिल्वर की बात होगी, गोल्ड की बात होगी, प्लेटिनम की बात होगी, कॉपर की बात होगी तो वो पॉजिटिव टेंडेंसी दर्शाता। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यूज जो साइन के साथ पॉजिटिव या नेगेटिव साइन जो दर्शाए जाते हैं विद वैल्यूज, उसका मतलब क्या है? जितना ही ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू रिडक्शन के टर्म्स में, इसका मतलब क्या है, वो हाइड्रोजन के कंपैरिजन में उतना ही कमजोर मेटल है। बात समझ रहे हैं? जितना ही निगेटिव वैल्यू कोई मेटल पाएगा हाइड्रोजन के कंपैरिजन में, उतना ही अच्छा वो मेटल माना जाएगा। आप इस बारे में अनुमान लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम इन सारी चीजों के इवेंट्स को कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। बढ़ते हैं अगले स्लाइड की ओर, और यहां पर हम जानने की कोशिश करेंगे कि अगर ऑक्सीडेशन की घटना को लेकर के बात किया जाए, जैसा आप अमेरिकन कंट्रीज में देख, अमेरिका में देखते हैं, कुछ दुनिया के और कंट्रीज में देखते हैं, तो वहां पर जितना नेगेटिव टेंडेंसी आप रिडक्शन के टर्म्स में पाते हैं किसी मेटल की, उतना ही ऑक्सीडेशन के लिए पॉजिटिव वैल्यू पाएंगे। लेकिन ध्यान में रखना है, हमारा पूरा का पूरा एक बार अगर स्टैंडर्ड सेट हो गया है, मैं एज ए स्टूडेंट बहुत गलतियां करता था क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से पता नहीं था। ध्यान रखिए, अगर आप किसी कॉलोनी में जा रहे हैं, सर्वे का अगर आपने पैटर्न बना लिया पबजी का खेल, तो आप पूरे कॉलोनी में पबजी के ही लेवल पर सर्वे करिए, क्योंकि उसमें जो बच्चे अच्छे होंगे वो नेगेटिव टेंडेंसी दर्शाएंगे, जो बच्चे खेलने वाले होंगे वो उसके लिए पॉजिटिव टेंडेंसी दर्शाएंगे। तो एक ही स्टैंडर्ड से आप पूरे कॉलोनी के बारे में पता लगा सकते हैं। अगर आप उस कॉलोनी में जाकर के एजुकेशन स्टडीज के लेवल पर बात करें तो सबसे स्टडी की ही बात करिएगा, सबके लिए स्टैंडर्ड बदलिएगा नहीं, क्योंकि उसी में आप रेफरेंस बना करके, जैसे हम पूरे इस टॉपिक में, पूरे इस चैप्टर में हम आईयूपीएसी के द्वारा बताए गए चीजों को फॉलो करते हैं तो यहाँ पर हर किसी के लिए हम रिडक्शन पोटेंशियल ही जानने की कोशिश करते हैं। रिडक्शन पोटेंशियल पता चल गया, सारे मेटल के टेंडेंसीज के बारे में अनुमान लगाया जा सकता है। स्टैंडर्ड हमेशा एक ही सेट करिएगा। तो यहाँ पर रिडक्शन पोटेंशियल के आधार पर हम पूरे टॉपिक में बात करेंगे। उसके, आ, उससे अलग अगर हम सोच रहे हैं क्या होगा अगर ऑक्सीडेशन किसी इलेक्ट्रोड पर होगा, तो जितना उसका नेगेटिव वैल्यू था रिडक्शन के लिए, ऑक्सीडेशन के लिए उतना ही पॉजिटिव वैल्यूज आ जाएगा। इस बारे में हम जानते हैं। तो यहाँ हम देखने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने बात किया रिडक्शन पोटेंशियल सिल्वर की, तो सिल्वर हाइड्रोजन के कंपैरिजन में देखिए प्लस जीरो एट जीरो वोल्ट इसकी वैल्यू मिलती है। यहाँ पर देखिए रिडक्शन के लिए इसकी कैसी टेंडेंसी है, हाइड्रोजन के कंपैरिजन में रिडक्शन के लिए इसकी पॉजिटिव टेंडेंसी है, आप इस बारे में कह सकते हैं। अगर मैं इससे उल्टा कहूं कि अगर इसको ऑक्सीडेशन करने के लिए कहा जाए तो इतनी ही उसकी नेगेटिव टेंडेंसी होगी हाइड्रोजन के कंपैरिजन में। बात समझ रहे हैं ना? तो हमारा पूरा का पूरा इस टॉपिक में जो स्टैंडर्ड सेट किया गया है वो रिडक्शन के इवेंट्स के आधार पर बताया गया, और मैंने आपको पहले ही बता रखा है रिडक्शन को कैसे हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो पहले होने वाली घटना को, जैसे वो कैटायन के रूप में सोल्यूशन में है, इलेक्ट्रोड पर जाकर के रिड्यूस हो रहा है, इस चीज को लेकर के हमने किताब में दर्शाया है। तो पहला पॉइंट प्रीवियस इवेंट को, प्रीवियस कंडीशन को दर्शा रहा है, और आफ्टर रिडक्शन कैसे होगा वो जाकर के रॉड पर डिपॉजिट होगा, इस बारे में अनुमान लगाया जा सकता है। यहां पर आप देखें, और जो ELECTRODE POTENTIAL सिल्वर की जो बताई गई in terms of reduction potential दर्शाने की यहां पर कोशिश की गई है। तो हम स्टैंडर्ड हमेशा इसी रूप में लेते हैं। अगर कॉपर की ही बात करें तो अभी सिल्वर का आप देख ही रहिए, सिल्वर का क्या है, सिल्वर हाइड्रोजन के कंपैरिजन में कितनी वैल्यू ली हुई है, प्लस जीरो पॉइंट एट, इतना याद रखिए, स्लाइड पर देखिए, याद रखिए। अभी मैं इसी को कॉपर के तुलना में कंपैरिजन करने की जब बात करूंगा तो सारी चीजें अपने आप समझ में आ जाएंगी। सिल्वर की वैल्यू रिडक्शन के लिए कितनी है, प्लस जीरो पॉइंट एट। इसके आगे हम चलते हैं, बात करेंगे कॉपर की। कॉपर के लिए देखिए तो प्रीवियस कंडीशन में वो कैटायन के रूप में रहता है, और जब वो रिड्यूस होता है तो हाइड्रोजन की तुलना में उसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, प्लस जीरो पॉइंट फाइव टू। उसका कितना था, प्लस जीरो पॉइंट एट जीरो था। इस चीज को अभी हम एक बार ड्रॉ करेंगे तो सारी चीजों को समझ सकेंगे। चलते हैं, देखने की कोशिश करते हैं एक बार ड्रॉ करके, सारी बातें अपने आप कंक्लूड हम यहां पर कर पाएंगे। देखिए मैंने आपसे कहा सिल्वर के लिए अगर रिडक्शन की टेंडेंसी देखने की कोशिश किया जाए हाइड्रोजन के कंपैरिजन में तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही थी, प्लस जीरो पॉइंट एट जीरो वोल्ट आ रहा था। वहीं जब हम कॉपर की बात कर रहे थे तो कॉपर रिड्यूस अगर होता है तो उसकी वैल्यूज कितनी आती है, प्लस जीरो पॉइंट फाइव टू वोल्ट आती है। इस बात के कहने का मतलब क्या है, इस चीज के लिए अब आप समझ सकते हैं कि यहां पर हाइड्रोजन के कंपैरिजन में अगर हम हाइड्रोजन के लिए बात करें, हाइड्रोजन के कंपैरिजन में रिडक्शन की टेंडेंसी, रिडक्शन की टेंडेंसी सिल्वर की ज्यादा है। आप इस तरीके से कह सकते हैं ना, मोर टेंडेंसी यहां पर देखने को मिल रही है, क्योंकि यहां पर आप देख रहे हैं मोर टेंडेंसी फॉर रिडक्शन, और यहां पर अगर हाइड्रोजन के कंपैरिजन में इसकी बात किया गया तो यहां पर हम देख रहे हैं कॉपर के लिए लेस टेंडेंसी फॉर रिडक्शन, आप कह सकते हैं ना। अब यहां पर इन दोनों के बीच में अगर बात किया जाए तो रिडक्शन की लेस टेंडेंसी अगर सिल्वर, अ, कॉपर की है, तो अगर इन दोनों के बीच में अनुमान लगाया जाए और कहा जाए आप बताइए इसमें कौन ज्यादा मेटेलिक है? तो आप जानते हैं रिडक्शन के लिए टेंडेंसी सिल्वर की ज्यादा है तो वो कम मेटेलिक होगा रिडक्शन के लिए, कॉपर की कम टेंडेंसी, इसका मतलब ये ज्यादा मेटेलिक होगा। कंपैरेटिवली अगर आप कॉपर और सिल्वर का कॉम्बिनेशन लेते हैं तो ये करेंगे क्या, इस बारे में आप अनुमान लगा सकते हैं। हमने इमेज इसीलिए आपको ड्रॉ किया था कि अगर इन दोनों का कॉम्बिनेशन आप बनाने की कोशिश करेंगे तो कॉपर चूंकि कंपैरेटिवली ज्यादा मेटेलिक बिहेवियर दर्शाता है, इस वजह से कॉपर क्या करता है, कॉपर की रॉड डिसॉल्व होती है। ये बात मैंने आपको बता रखा है, पहले ही समझाया इसी वजह से, ताकि आप इन सारी कंडीशंस को देख सकें। ये कॉपर क्या होता है, डिसॉल्व होता है। वहीं मैंने आपको बताया था सिल्वर की जो रॉड होती है उस पर डिपोजिशन की घटना होती है, सिल्वर की रॉड पर डिपोजिशन की घटना होती है। क्यों? क्योंकि वो रिडक्शन की टेंडेंसी दर्शाने की कोशिश करता है। क्यों? क्योंकि यहां पर एक रिलेटिव इवेंट आप देख रहे हैं, दोनों को जब आप जोड़ेंगे तो जो ज्यादा मेटेलिक होगा वो कैटायन में बदलने की कोशिश करेगा, जो लेस मेटेलिक होगा वो उसके साथ जोड़े जाने पर रिडक्शन की टेंडेंसी दो शो करेगा। आपने देखा एक हाइड्रोजन के कंपैरिजन में स्टैंडर्ड हमने सेट किया, उसमें वैल्यूज पाई, उस वैल्यूज की मदद से हम अगर दो के बीच में तुलना करना चाहें, जैसे यहीं पर आप देखें जो हमने ड्रॉ किया तो सिल्वर रिडक्शन के लिए ज्यादा पॉजिटिव है, कॉपर कम पॉजिटिव है। कम पॉजिटिव यानी कम रिडक्शन करना चाहता है, यानी वो अगर इन दोनों के बीच में सिल्वर और कॉपर की बात करेंगे तो वहां पर कॉपर ऑक्सीडाइज होने की कोशिश करेगा, सिल्वर रिड्यूस होने की कोशिश करेगा। हमने एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया, इस तरीके का कोई भी कॉम्बिनेशन होगा तो हम अपनी बात आसानी से कह सकते हैं। बढ़ते हैं स्लाइड की ओर। हमने आपको बताया कॉपर की वैल्यू कितनी है रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म्स में, 0.52 वैल्यू है। प्रीवियस इवेंट्स क्या था, कैटायन के रूप में था। ये अगर रिड्यूस होने के लिए जाएगा तो हाइड्रोजन के कंपैरिजन में इसको कितनी वैल्यू मिलेगी, 0.52। तो इस तरीके से ELECTRODE POTENTIAL जो कॉपर इलेक्ट्रोड के लिए है वो रिडक्शन रिएक्शन के टर्म्स में बताया गया है, और इस तरीके से स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कॉपर के लिए हमें पता चल जाता है। अब हम इस सारी चीजों की मदद से कैसे अनुमान लगा पाएंगे, कोई सेल अगर बनाई जाए तो उस सेल में उस सेल के होने के क्या-क्या चांसेस हैं, वो क्या, आ, दो इलेक्ट्रोड का अगर जोड़ा जाएगा तो उसमें कौन कैटायन में बदलेगा, किस पर ऑक्सीडेशन की टेंडेंसी होगी, किस पर रिडक्शन की टेंडेंसी होगी। अगर हमने हाइपोथेटिकल कई तरीके के सेल बनाए तो उसमें कौन सा सेल फंक्शनल होगा, कौन सी कंडीशन पॉसिबल होगी, उस सेल का सेल पोटेंशियल कितना होगा, वो सारी चीजें अनुमान लगाई जा सकती हैं, जिसके लिए हम अगले लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करेंगे।